तो आज हम देखेंगे transistor कैसे काम करता है और उसका वर्किंग प्रोसेस। देखिए, transistor बोर्ड में हम transistor को Q या PQ से हमें मिलता है, मतलब उसका लोकेशन है Q या PQ। तो transistor में देखिए तीन टर्मिनल होता है। आप अगर डायोड समझ गए हैं तो आपको transistor समझना बहुत आसान होगा। तो इसके टर्मिनल है, एक है कलेक्टर, एक है बेस, एक है एमिटर, ठीक है। तो ये स्विच की तरह काम करता है। अब स्विच की तरह कैसे काम करता है, उसका मतलब क्या है, हम लोग आगे जानेंगे उसको। देखिए, transistor के फैमिली को हम थोड़ा समझ लेते हैं। transistor को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक तो बीजेटी और एक है हमारा एफईटी। तो बीजेटी में हमारा एनपीएन और पीएनपी टाइप होता है और एफईटी में अगेन दो टाइप होता है, जेएफएट होता है और मॉसफेट होता है। जेएफएट में हमारा <clears throat> एन चैनल होता है और पी चैनल होता है, और मॉसफेट में भी हमारा एन चैनल और पी चैनल होता है। हमारे मदरबोर्ड में हमको सिर्फ बीजेटी transistor और मॉसफेट ही मिलता है, जेफेट हमको नहीं मिलता है देखने को। तो हम देखेंगे आगे। सबसे पहले हम बीजेटी देखेंगे। जैसे कि हमने देखा कि ये दो तरह का होता है, एक होता है आपका पीएनपी और एक होता है आपका एनपीएन, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। देखिए यहाँ पे अच्छे तरह से समझना है। आपने अगर डायोड को समझा है अच्छे से तो transistor समझना कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि मैंने डायोड के क्लास में डुअल डायोड का चर्चा किया नहीं था, इसलिए क्योंकि हम यहाँ पे समझेंगे डुअल डायोड का चेकिंग और उसका मेथोडोलॉजी। देखिए यहाँ पे transistor में आपका एमिटर है, बेस है और कलेक्टर है, ठीक है। अब पीएनपी मतलब क्या होता है, इधर पॉजिटिव जंक्शन होगा, यहाँ पे नेगेटिव जंक्शन होगा और यहाँ पे पॉजिटिव जंक्शन होगा, ठीक है। जब बेस का जंक्शन नेगेटिव होता है तो उसको पीएनपी बोलते हैं, जब बेस का जंक्शन पॉजिटिव होता है और बाकी दो नेगेटिव होता है तो उसको बोलते हैं एनपीएन transistor. उसका देखिए यहाँ पे फॉर्मेशन भी दिया हुआ है, एक डायोड इस तरह से, यहाँ पे P, यहाँ पे N, यहाँ पे N, यहाँ पे P, तो ये हो गया हमारा एनपीएन और यहाँ पे उसका उल्टा। अब चेक कैसे करेंगे, हम डायोड कैसे चेक करते थे? डायोड हम ऐसे चेक करते थे कि डायोड का पॉजिटिव में जब हम मल्टीमीटर का पॉजिटिव प्रोब रखते थे और नेगेटिव में जब हम मल्टीमीटर का नेगेटिव प्रोब मतलब ब्लैक प्रोब रखते थे, तब हमें वैल्यू आता था, कुछ कुछ वैल्यू शो करता था कंटिन्यूटी मोड पे। लेकिन जब हम रिवर्स करते थे तो कोई वैल्यू नहीं होता था, तो हमको पता चलता था कि हमारा डायोड ओके है। तो यहाँ पे भी हम, यहाँ पे दो डायोड लगा हुआ है, डुअल डायोड को भी ऐसे ही चेक करेंगे। जब हम एमीटर पे रेड प्रोब रखेंगे, बेस पे ब्लैक प्रोब रखेंगे तो वैल्यू आएगा, और जब रिवर्स करेंगे तब वैल्यू नहीं आएगा, ठीक है। और जब सेम एज जब कलेक्टर पे हम पॉजिटिव मतलब आपका रेड प्रोब रखेंगे और बेस पे ब्लैक प्रोब रखेंगे तो अगेन वैल्यू आएगा और रिवर्स करने से वैल्यू नहीं आएगा, ठीक है। और जब हम यहाँ पे एमीटर में और कलेक्टर में रखेंगे तो वो भी कोई वैल्यू नहीं बताएगा। तो ये हो गया हमारा डुअल डायोड और ट्रांजिस्टर का चेकिंग। और इधर इसका उल्टा है, ठीक है। हमको सिर्फ देखना है डायोड का पॉजिटिव साइड किधर है और नेगेटिव साइड किधर है। लेकिन हमारे बोर्ड में जो ट्रांजिस्टर लगते हैं वहाँ पे ट्रांजिस्टर के साथ रजिस्टर्स भी लगा हुआ रहता है, इसीलिए चेक करना बहुत मुश्किल हो जाता है ऑफलाइन। इसलिए हम लोग ऑनलाइन चेक ही कर लेते हैं उसको। और ऑफलाइन में सिर्फ क्या चेक करते हैं हम ट्रांजिस्टर में कि तीनों लेग में कहीं शॉर्ट है क्या, सिर्फ शॉर्टिंग हम चेक करते हैं तीनों लेग में, और बाकी सब ऑनलाइन चेक करते हैं। अगर चलिए आगे मैं पहले बता देता हूँ ऑनलाइन में चेक कैसे करेंगे, पहले उसका फंक्शन हमको जानना ज़रूरी है। देखिए यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिए, देखिए यहाँ पे डायोड का क्या साइन दिया हुआ है, इसका पॉजिटिव साइड एमीटर साइड में है, तो इसका मतलब हुआ ये P हुआ, ये P, ये N, ये P। Base में अगर N आ रहा है, बेस में अगर N आ रहा है, देखिए यहाँ पे भी है, तो बेस को ट्रिगर करने के लिए, स्विच करने के लिए नेगेटिव वोल्टेज चाहिए, मतलब ग्राउंड चाहिए। अब माइनस वोल्ट तो दिया नहीं जाता है बोर्ड में, ठीक है, तो ग्राउंड को हम नेगेटिव वोल्ट भी बोलते हैं। तो यहाँ पे अगर बेस को अगर ग्राउंड से कनेक्ट कर देंगे तो ये कलेक्टर और एमिटर शॉर्ट हो जाएगा और कलेक्टर में जो भी वोल्टेज होगा वो एमिटर को पास कर जाएगा, ठीक है। तो पीएनपी में क्या होता है, बेस को जब नेगेटिव मिलता है तब ये शॉर्ट होता है और वोल्टेज क्रॉस करता है, और एनपीएन में बेस को जब तक कुछ वोल्टेज मिले नहीं, क्योंकि ये पॉजिटिव साइड है, P अगर बेस में है तो पॉजिटिव साइड चाहिए ट्रिगर करने के लिए, और अगर N base में है तो नेगेटिव वोल्टेज चाहिए, मतलब ग्राउंड उसको होना ज़रूरी है। ये फॉर्मूला याद रखिएगा, ठीक है। हम स्कीमेटिक डायग्राम में इसको और अच्छे से समझेंगे। तो इस तरीके से हमको समझ में आएगा कि वोल्टेज में अभी देखिए हम क्या करेंगे, अगर हम चेक करें पीएनपी transistor तो देखेंगे बेस में ग्राउंड आ रहा है कि नहीं। अगर बेस में ग्राउंड आ रहा है तो कलेक्टर में जो वोल्टेज होगा वो एमिटर में जाना चाहिए। तो इस तरीके से हम चेक करेंगे, ऑनलाइन चेक करते हैं हम वोल्टेज क्रॉस कर रहा है कि नहीं, कि नहीं कर रहा है, किस तरह से कर रहा है। इस तरह से चेक करके हम पता कर सकते हैं कि हमारा transistor ओके है कि नहीं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। तो वही चेकिंग मेथड यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, तो आप देख सकते हैं। आप इसको पॉज कर लीजिए, पॉज करके एक बार पढ़ लीजिए, कोई भी डाउट होगा तो चेक। मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि transistor को ऑफलाइन चेकिंग में आप ज़्यादा दिमाग नहीं खर्चा करिए, क्योंकि वो होता नहीं है, बहुत मुश्किलें आती हैं। खाली तीन लेग में आप शॉर्ट चेक कीजिए और बाकी जब हम ऑनलाइन देखेंगे तो ऑनलाइन में सब हम देख लेंगे किस तरह से चेकिंग करते हैं।